वीडियो के नीचे दाहिने तरफ सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और उसके दाहिने तरफ घंटी को दबा करके ऑल में क्लिक कर दीजिए। इससे इस चैनल में जो भी वीडियो डाले जाएंगे वो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन में मिलेंगे। वेलकम स्टूडेंट्स, आज हम क्लास टेन के चैप्टर फोर यानी Cuboid या आयतघन के क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव यानी शॉर्ट आंसर को बनाने वाले हैं। इसमें से हर एक क्वेश्चन टू मार्क्स का होता है। तो पहला क्वेश्चन है, if the number of surfaces of a cuboid is x, अगर एक Cuboid के सरफेसेस का नंबर या तलों की संख्या एक्स है, the number of edges is Y, यानी एजेस की तादाद या भुजाओं की संख्या वाई है, the number of vertices is Z, यानी वर्टिसेस या वर्टेक्स के तादाद, नुक्ता रास की तादाद या शीर्ष बिंदुओं की संख्या जेड है, and the number of diagonals is P, यानी डायगोनल का नंबर, डायगोनल की तादाद या विकर्णों की संख्या पी है। तो हमें पता करना पड़ेगा, let us write the value of x minus y plus z plus p. तो इसका वैल्यू हमें या इसका मान हमें पता करना है, ज्ञात करना है। तो हम इस तरह से लिख लेंगे, इन ए Cuboid, एक Cuboid में या एक आयताकार घन में नंबर ऑफ सरफेसेस, तलों की संख्या या सरफेसेस की तादाद कितना है, एक्स दिया हुआ है। और ये हमें पता है, जो मैंने इंट्रोडक्शन वीडियो बताया था वहाँ पर मैंने बताया था कि एक Cuboid में कितने सरफेस या कितने तल होते हैं। तो टोटल एक Cuboid में छः सरफेस होते हैं, तो एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा, छः, है ना। छः, छः तरफ छः तल होते हैं, छः उसका सरफेस होता है। उसके बाद नंबर ऑफ एजेस यानी साइड की तादाद या भुजाओं की संख्या। तो एक Cuboid में ये दिया हुआ क्वेश्चन में वाई है और हमें पता है कि एक Cuboid में टोटल एजेस या टोटल भुजाएं कितनी होती हैं, बारह होते हैं, है ना, जो लाइन होते हैं बारह। और उसके बाद है नंबर ऑफ वर्टिसेस यानी वर्टेक्स नुक्ता रास या शीर्ष बिंदुओं की तादाद कितनी होती है, संख्या, वो दिया हुआ जेड। और हमें पता है कि टोटल जो है एक Cuboid में आठ इस तरह के पॉइंट होते हैं, वर्टेक्स होते हैं, ठीक है, शीर्ष बिंदु या नुक्ताए रास जिसे हम कॉर्नर पॉइंट भी कहते हैं। और नंबर ऑफ डायगोनल्स यानी वितीर या विकर्णों की संख्या या तादाद, ये पी दिया हुआ है क्वेश्चन में। और हमें पता है कि टोटल ये कितने डायगोनल होते हैं Cuboid में, चार होते हैं, तो यहाँ पर हो जाएगा चार। ओके, तो इसलिए अब जो हमें वैल्यू निकालना है किसका? X minus y plus z plus p तो ये सभी का वैल्यू जो आया है, वो हम सभी यहाँ पर पुट कर देंगे, ओके? तो इक्वल टू कितना हो जाएगा? X के जगह में हम पुट करेंगे सिक्स माइनस वाई के जगह में बारह प्लस जेड के जगह में एट प्लस पी के जगह में फोर। तो ये कितना हो जाएगा? जो प्लस नंबर इसको पहले ऐड कर लेंगे छः या प्लस आठ आठ और छः चौदह प्लस चार, चौदह और चार अठारह अठारह और फिर माइनस बारह लिख लेंगे। तो अठारह से बारह घटाएँगे, ये हो जाएगा छः तो इसका वैल्यू सिक्स होगा, ओके? ये आंसर हो गया। Question number two, the lengths of the dimensions of two cuboids are four six four units and eight two h minus one two units respectively. यानी दो Cuboid है, दो आयत घन है, जिनके डायमेंशन यानी मैंने पहले भी बताया डायमेंशन मतलब होता है लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई, ठीक है ना? या हम समझ लो उसके तीनों तरह के साइड, लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई, ये दोनों का दिया हुआ है क्रमश यानी रेस्पेक्टिवली। पहले वाले Cuboid का है चार, छः और चार यूनिट्स और दूसरे वाले Cuboid का है आठ और टू एच माइनस वन और टू यूनिट, ठीक है। उसके बाद कहा जा रहा है if the volumes of two cuboids are equal, अगर दोनों Cuboid का वॉल्यूम या आयतन अगर बराबर हो, then let us write the value of h. तो एच की कीमत या वैल्यू या मान हमें मालूम करना है। तो बिल्कुल इजी है किस तरह से कि यहाँ पर जो कहा गया है दोनों Cuboid का वॉल्यूम या आयतन बराबर है, तो बिल्कुल हम दोनों का वॉल्यूम को इक्वल टू कर देंगे, बराबर है यानी दोनों को बीच में इक्वल टू लिखेंगे। इसका वॉल्यूम होगा, ये तीनों को इंटू करेंगे तो पहले वाले Cuboid का वॉल्यूम होगा और एट और टू एच माइनस वन और टू को इंटू कर देंगे, ये तीनों इसका लंबाई चौड़ाई ऊंचाई है तो इन तीनों को इंटू करेंगे तो दूसरे वाले Cuboid का वॉल्यूम होगा, उन दोनों को हम बीच में इक्वल टू कर देंगे, फिर वहाँ से हमें एच का वैल्यू मिल जाएगा। तो हम किस तरह से लिख सकते हैं, इस तरह से लिखेंगे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। दूसरे वाले Cuboid का हम पहले लिख लेंगे क्योंकि एच जो है वो हमारा लेफ्ट साइड में हो जाएगा तो उस तरह निकालने में उसका वैल्यू इजी होगा। तो दूसरे वाला जो Cuboid है उसका लंबाई दिया हुआ है आठ और चौड़ाई दिया हुआ है टू एच माइनस वन, इसको इंटू करेंगे और ऊंचाई दिया हुआ है टू। ये तीन हो गया इतना क्यूबिक यूनिट, है ना? ये दूसरे वाले Cuboid का वॉल्यूम या आयतन है, लंबाई जरब चौड़ाई जरब ऊंचाई, ये किसके बराबर हो जाएगा? पहले वाले Cuboid का वॉल्यूम या आयतन के साथ बराबर होगा। पहले वाले का लंबाई चार और चौड़ाई जैसे दिया हुआ सिक्स और ऊंचाई दिया हुआ चार। ऐसे लंबाई ज़्यादा होता है, लंबाई छः मान सकते हैं और चौड़ाई को चार, ऊंचाई को चार मान सकते हैं, हम इस तरह से समझ सकते हैं। उसमें ये नहीं दिया हुआ है कि कौन सा लंबाई था कौन सा चौड़ाई था, तो जो भी हो ये दोनों इक्वल होगा, दोनों का वॉल्यूम है दोनों इक्वल होगा। यहाँ से एच का वैल्यू हम निकाल लेंगे। आप चाहे तो डायरेक्ट ऐसे भी इंटू है तो आप डायरेक्ट यहाँ से भी काट सकते हैं और चाहे तो इन दोनों को नीचे ले जाकर भी काट सकते हैं। तो चलिए हम नीचे ले जाकर काटते हैं। यहाँ पे हम टू एच माइनस वन को छोड़ देते हैं लेफ्ट साइड में इक्वल टू आठ और दो यहाँ पे इंटू है, ये दोनों को दाहिने करेंगे राइट साइड में तो इसके नीचे आ जाएगा चार इंटू छः इंटू चार बटा ये नीचे आ जाएगा आठ, आठ भी नीचे आ जाएगा और दो भी नीचे आ जाएगा क्योंकि यहाँ इंटू है यहाँ डिवाइड हो जाएगा। यहाँ से काटिए चार दूना आठ हो जाएगा, दो दूना चार हो जाएगा और ये दो दो कट जाएगा, ठीक है। तो और टू एच माइनस वन इसका वैल्यू कितना गया, यहाँ सिर्फ छः बचा तो छः हो जाएगा। और यहाँ से एच कितना होगा तो टू एच लिखेंगे, माइनस वन को दाहिने तरफ कर देंगे राइट साइड में तो छः माइनस वन दाहिने जाएगा प्लस वन और टू एच इक्वल टू ये सात हो जाएगा और एच इक्वल टू हो जाएगा सात बटा ये दो इंटू यहाँ पे यहाँ पे आएगा डिवाइड हो जाएगा सात बटा दो, इसको आप डिवाइड करके देख लीजिए ये हो जाएगा थ्री पॉइंट फाइव है ना। दो से दो तिया छः, एक बचेगा, दो से एक नहीं कटेगा, पॉइंट लेंगे या ज़ीरो हो जाएगा, दो पचे दस, थ्री पॉइंट फाइव इतना। यहाँ पे क्या लिखेंगे हम लोग, यूनिट या सेंटीमीटर, तो यहाँ पे यूनिट लिखेंगे क्योंकि क्वेश्चन में जो है वो कोई सेंटीमीटर मीटर ये दिया हुआ नहीं था, इसलिए थ्री पॉइंट फाइव यूनिट यही होगा आंसर। ओके, इसके बाद question number three, if each side of a cube is increased by fifty percent, अगर एक क्यूब या घन के हर एक साइड यानी एज या भुजा को अगर 50 परसेंट या 50 प्रतिशत इंक्रीज किया गया, उसको और भी बढ़ाया गया, then how much the total surface area of the cube will be increased in percent. तो उस क्यूब या उस घन का टोटल सरफेस एरिया या समग्र तल का क्षेत्रफल वो कितना परसेंट इंक्रीज करेगा, कितना प्रतिशत इंक्रीज करेगा, कितना प्रतिशत बढ़ेगा। Let us write by calculating it. तो ये हमें पता करना है। तो इसको पता करने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो यहाँ पे जो क्यूब है या घन है, इसका हमें कोई साइड पता नहीं है, तो उसका हम साइड को या भुजा को हम एक्स यूनिट या एक्स इकाई या एक्स एकक मान लेंगे। Let each side of the cube equal to x unit. मान लिया कि घन के हर एक साइड या भुजा की लंबाई एक्स इकाई है या एक्स एकक है, ठीक है। तो अगर एक साइड एक्स है तो इसका टोटल सरफेस एरिया कितना होगा, इसलिए टोटल सरफेस एरिया यानी समग्र तल का क्षेत्रफल कितना होगा। इसका फॉर्मूला हमें पता है, क्यूब का टोटल सरफेस एरिया कितना होता है, सिक्स ए स्क्वायर होता है। तो यहाँ पर साइड ए के जगह में हमने एक्स ले लिया है तो सिक्स एक्स स्क्वायर हो जाएगा, इतना स्क्वायर यूनिट। आप चाहे तो ए लेकर भी बना सकते हैं, अगर यहाँ ए लेंगे तो यहाँ पे सिक्स ए स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। तो चले भी एक्स ही लिए हैं। अब का क्या कहा गया कि उसके हर एक साइड को 50 परसेंट बढ़ाया गया, 50 प्रतिशत बढ़ाया गया। तो 50 प्रतिशत बढ़ाएँगे तो अब नया साइड कितना होगा, यानी नया साइड जो होगा वो बढ़ा हुआ होगा, तो नया साइड कितना होगा, तो यहाँ पे लिखेंगे हम लोग न्यू साइड फॉर, एक मरतबा लिख लेते फॉर फिफ्टी परसेंट इंक्रीज, यानी पचास प्रतिशत बढ़ाने पर न्यू साइड या न्यू एज लिख सकते हैं हम लोग, ठीक है। न्यू साइड, नया साइड कितना होगा, एक तो पहले से जो एक्स था उसका वो तो पहले ही से रहेगा ही, और इसमें पचास, इसमें और भी इसका फिफ्टी परसेंट और बढ़ जाएगा, यानी एक्स का fifty percent, fifty percent of x, ये तो बढ़ा हुआ है और ये उसका पहले वाला, ये दोनों ऐड होके नया वाला साइड बनेगा, है ना। तो ये कितना हो जाएगा, एक्स प्लस एक्स का पचास परसेंट कितना होगा, तो फिफ्टी परसेंट को हटाएंगे तो नीचे एक्स होगा, ऑफ मतलब इंटू यहाँ पे एक्स हो जाएगा, पचास से एक्स को काटेंगे, पचास से कम पचास, पचास दूना सौ, इक्वल टू ये कितना होगा एक्स प्लस ये एक्स इंटू हो जाएगा वन के साथ, एक्स बटा नीचे में हो जाएगा दो। इसको एलसीएम ले लीजिए, कितना होगा, डायरेक्ट अगर बना सकेंगे तो ज़्यादा अच्छा है, तो चलो मैं एलसीएम लेके ही बनाता हूँ। नीचे दो एलसीएम हो जाएगा, दो से एक्स इंटू हो जाएगा टू एक्स प्लस दो से दो एक बार में कटेगा, एक से इसको इंटू करेंगे एक्स होगा, तो ये कितना हो गया two x plus x, three x बटा नीचे हो जाएगा दो, इतना यूनिट। ये नया साइड है, जो नया क्यूब है, नया घन है, उसका एक साइड न्यू साइड इतना है। अब हम नए वाले जो क्यूब है या घन है उसका अब हम टोटल सरफेस एरिया निकालेंगे, इसलिए टोटल सरफेस एरिया Of the new cube, नए घन का टोटल सरफेस एरिया या समग्र तल का क्षेत्रफल। नया वाला क्यूब का जो साइड है या भुजा है वो three x by two unit है, इकाई है। तो अब इसका टोटल सरफेस एरिया फार्मूला तो वही है सिक्स एक्स स्क्वायर, सिक्स तो उसी तरह रहेगा और ये जो उसका एक साइड या भुजा है उसके जगह में अब एक्स के जगह में हो जाएगा थ्री एक्स बटा दो, ये उसका नया साइड है या नया भुजा है, तो थ्री एक्स बटा दो और फिर उसका स्क्वायर होता है तो यहाँ भी इसका होल स्क्वायर होगा, ठीक है, इतना स्क्वायर यूनिट होगा या वर्ग एकक। तो ये कितना हो जा रहा है सिक्स इंटू इसको करेंगे थ्री एक्स का होल स्क्वायर कितना होगा, तीन का स्क्वायर नाइन और एक्स स्क्वायर हो जाएगा और बटा नीचे में हो जाएगा दो का स्क्वायर चार और यहाँ पे इंटू है, ठीक है। यहाँ से काटे देखिए कितना होगा, दो तिया छः, दो दूना चार, और नहीं कटेगा तो ऊपर में हो जाएगा ये तीन नवा सत्ताईस एक्स स्क्वायर बटा नीचे में हो जाएगा दो, इतना स्क्वायर यूनिट, ठीक है। तो नया पुराना यानी जो पहला क्यूब था उसका टोटल सरफेस एरिया था सिक्स एक्स स्क्वायर ये, और नया वाला जो क्यूब है या घन है उसका टोटल सरफेस एरिया हो गया सत्ताईस एक्स स्क्वायर बटा दो, ठीक है ना। तो ये पुराना का ये नया का, तो कितना बढ़ा, ये ज़्यादा है और ये कम है, तो इससे इसको माइनस करेंगे तो पता चलेगा कितना टोटल सरफेस एरिया या समग्र तल का क्षेत्रफल बढ़ा। इसलिए हम लिखेंगे एरिया इंक्रीज्ड, क्षेत्रफल बढ़ा, कितना बढ़ा देखते हैं। तो यहाँ पे हम घटा देंगे सत्ताईस एक्स स्क्वायर बटा दो, इससे घटा देंगे हम सिक्स एक्स स्क्वायर को, ये कितना हो जाएगा, एलसीएम ले लें, यहाँ पे नीचे एलसीएम दो होगा, दो से दो एक बार में कटेगा और एक से सत्ताईस को इंटू करेंगे सत्ताईस एक्स स्क्वायर ही होगा, माइनस ये दो इससे इंटू हो जाएगा डायरेक्ट, दो छक बारह एक्स स्क्वायर, घटाएंगे कितना होगा, सत्ताईस से बारह घटा तो पंद्रह होगा, पंद्रह एक्स स्क्वायर बटा दो, इतना स्क्वायर यूनिट ये एरिया या क्षेत्रफल बढ़ा है, ठीक है। अब हमें परसेंटेज इंक्रीज या परसेंटेज में प्रतिशत में कितना एरिया बढ़ा है वो निकालना है, ठीक है। इसलिए एरिया इंक्रीज्ड इन परसेंट, यानी परसेंट में या प्रतिशत में कितना एरिया बढ़ा है ये निकालना। इसका क्या फॉर्मूला होता है, जितना एरिया बढ़ा है, क्षेत्रफल बढ़ा है, उसको ऊपर लिखा जाता है। तो कितना एरिया बढ़ा है, पंद्रह एक्स स्क्वायर बटा दो, इसको ऊपर लिखा जाएगा पंद्रह एक्स स्क्वायर बटा दो। फिर बटा दिया जाएगा। कितना में बड़ा है वो नीचे लिखा जाएगा। तो कितना में बड़ा है? पुराना जो एरिया था उसमें बढ़ता है है ना? पहले जो था उसका ये था सिक्स एक्स स्क्वायर, ये पहले वाला एरिया था या क्षेत्रफल था, इसमें इतना बढ़ गया है। तो ये नीचे लिखा जाएगा, जितना में बढ़ा वो नीचे लिखा जाएगा, इंटू कर देंगे फिर एक सौ के साथ, तब परसेंटेज एरिया निकल जाएगा। तो ये बराबर कितना होगा? तो पंद्रह एक्स स्क्वायर बटा दो उसी तरह रहेगा, ऊपर वाला जो बटा है, इंटू ये जो नीचे सिक्स एक्स स्क्वायर है, इसके नीचे एक ले लेंगे, ठीक है ना, क्योंकि ये बटा नहीं है, और ये पलट जाता है, सिक्स एक्स स्क्वायर बटा वन है तो वन बटा सिक्स एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ये नीचे वाला पलट जाता है, इंटू हंड्रेड। ये कितना होगा देखें, एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर ये कट जाएगा, कैंसिल होगा, फिर कटेगा यहाँ से देखिए छः पंद्रह कटेगा, तीन से तीन दूना छः, तीन पचे पंद्रह, दो से पचास बार में सौ कटेगा, फिर दो से पच्चीस बार में पचास कटेगा, तो नीचे पूरा कट गया, ऊपर में पच्चीस इंटू पाँच बचा, पच्चीस पचे एक सौ पच्चीस, और ये परसेंटेज एरिया निकाले प्रतिशत, तो ये परसेंटेज में होगा, तो इतना परसेंट यानी एक सौ पच्चीस परसेंट एरिया या क्षेत्रफल बढ़ेगा, यही होगा हमारा answer. Question number four, the lengths of each edge of three solid cubes are three centimetre, four centimetre and five centimetre respectively. यानी तीन सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर और पाँच सेंटीमीटर के एज या साइड के लंबाई का तीन अलग अलग क्यूब है या घन है, सॉलिड क्यूब है, ठीक है ना, यानी जैसे लोहा का बना हुआ है। पहले वाले का एक साइड वो तीन सेंटीमीटर है, दूसरे वाले क्यूब या घन का चार सेंटीमीटर एक साइड, तीसरे वाले क्यूब या घन का एक साइड पाँच सेंटीमीटर है, उसका एक एक भुजा, ठीक है। अब कहा जा रहा है a new solid is made by melting this three solid cubes. उन तीनों क्यूब, सॉलिड क्यूब या तीनों घन को पिघला कर, यानी मेल्टिंग यानी पिघला कर एक नया सॉलिड क्यूब बनाया गया, ठीक है। तो तीनों क्यूब मान लीजिए लोहा का है और तीनों को पिघला करके एक बड़ा सा क्यूब या घन बनाया गया है। Let us write the length of one edge of the new cube. तो जो नया क्यूब है, नया घन है, उसके एक एज या एक भुजा या एक साइड की लंबाई कितनी होगी। तो इसको बनाने का तरीका क्या होगा ना, हम तीनों जो अलग-अलग क्यूब है जिसका एक एक साइड तीन सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर और पाँच सेंटीमीटर है, हम तीनों का वॉल्यूम निकालेंगे। वॉल्यूम का मतलब ये होता है कि उसके उसमें टोटल कितना मटेरियल है जिससे वो बना है, ठीक है। सॉलिड क्यूब है जैसे लोहा से बना है तो उसमें टोटल जितना लोहा होगा वो उसका वॉल्यूम या आयतन होगा। तो तीनों का वॉल्यूम निकालेंगे।
फिर उन तीनों का वॉल्यूम को जोड़ देंगे तो यानी पिघला कर जो बड़ा क्यूब बना है उसके वॉल्यूम के बराबर ही होगा, क्योंकि तीनों क्यूब को पिघला कर ही तो बड़ा वाला क्यूब बनाया जा रहा है। तो इसका मतलब ये कि तीनों का वॉल्यूम को जोड़ना पड़ेगा, ठीक है? तो वो बड़े वाले क्यूब, नए वाले क्यूब या घन के वॉल्यूम या आयतन के साथ बराबर होगा, ओके? तो देखिए हम इस तरह लिख लेंगे, volume of cube of side three centimetre, यानी तीन सेंटीमीटर भुजा की लंबाई वाले क्यूब या घन का वॉल्यूम या आयतन। तो ये कितना होगा? तो हमें पता है क्यूब का वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होता है, उसका जो साइड होता है या भुजा होता है उसका होल क्यूब होता है। तो तीन है तो तीन का होल क्यूब कर देंगे, तो तीन का होल क्यूब कितना होता है? सत्ताईस होता है, हमें पता है, तीन तिया नौ, नौ तिया सत्ताईस, तीन बार तीन को इंटू करेंगे, इतना क्यूबिक सेंटीमीटर होगा, घन सेंटीमीटर। इसी तरह से चार सेंटीमीटर साइड लंबाई वाले या भुजा की लंबाई वाले क्यूब का वॉल्यूम या घन का वॉल्यूम या आयतन कितना होगा? तो चार का होल क्यूब कर देंगे, तो चार का होल क्यूब कितना हो जाएगा? चौंसठ हो जाएगा, चौंसठ क्यूबिक सेंटीमीटर। और इसी तरह से पाँच सेंटीमीटर साइड के लंबाई वाले या भुजा की लंबाई वाले क्यूब का वॉल्यूम या आयतन कितना होगा? तो पाँच का होल क्यूब करेंगे तो एक सौ पच्चीस क्यूबिक सेंटीमीटर होगा, ठीक है। अब हम तीनों का वॉल्यूम को ऐड कर देंगे, ठीक है। इसलिए volume of the new cube, जो नया क्यूब बनेगा वो तीनों के वॉल्यूम को ऐड करके ही बनेगा। न्यू क्यूब, नए क्यूब या नए घन के आयतन, ये तीनों को ऐड कर देंगे, सत्ताईस प्लस चौंसठ प्लस एक सौ पच्चीस, इन तीनों को ऐड करके आप देखिएगा ये हो जाएगा दो सौ सोलह क्यूबिक सेंटीमीटर, ठीक है। अब कहा जा रहा है नया वाला जो क्यूब है उसका एक साइड या एक भुजा की लंबाई कितना है, तो उसका एक साइड को मैक्स मान ले, ए मान ले, let the side of new cube be x centimetre. मान लिया नए क्यूब का एक साइड या एक भुजा की लंबाई एक सेंटीमीटर है। सेंटीमीटर क्यों माने? क्योंकि उसका टोटल वॉल्यूम भी क्यूबिक सेंटीमीटर में है, घन सेंटीमीटर में, ठीक है। तो अगर नए वाले क्यूब का एक साइड एक सेंटीमीटर है तो इसका वॉल्यूम कितना होगा? इसका वॉल्यूम होगा एक्स का होल क्यूब, और वही 216 के बराबर होगा, क्योंकि नए क्यूब का वॉल्यूम आयतन कितना है? 216 है, ठीक है। तो इसलिए हम क्या लिख सकेंगे, इसलिए अकॉर्डिंग टू कंडीशन, अकॉर्डिंग टू कंडीशन, शर्त के मुताबिक x का होल क्यूब बराबर हो जाएगा 216। यहाँ से x का वैल्यू आ जाएगा, तो x का होल क्यूब है और इसको आप होल क्यूब बना दे तो ये कितना का होल क्यूब होता है, सोलह, दो सौ सोलह, ये छः का होल क्यूब होता है, ठीक है ना। दोनों तरफ होल क्यूब बन गया, तो यहाँ से x का वैल्यू कितना होगा, दोनों तरफ हम मैच करें कंपेयर करें तो x equal to होगा, क्यूब हटाते हैं तो x equal to छः होगा, ठीक है, छः सेंटीमीटर। तो नए वाले क्यूब का एक साइड या भुजा के लंबाई कितना होगा, छः सेंटीमीटर, इसलिए side of new cube equal to छः सेंटीमीटर, यही आंसर होगा। आप अगर चाहे तो यहाँ से इसका क्यूब रूट भी निकाल कर डायरेक्ट छः कर सकते हैं। ओके, आखिरी question number five, the length of two adjacent walls of a room are 12 metre and 8 metre respectively. कहा जा रहा है एक रूम है और रूम के दो एडजेसेंट वाल, एडजेसेंट यानी जो एक साथ लगे हुए होते हैं, ठीक है, मिले हुए होते हैं, संलग्न जिसे कहते हैं। तो दोनों एक रूम के दोनों एडजेसेंट वाल, उनका लंबाई दिया हुआ है, एक का 12 मीटर और एक का 8 मीटर, ठीक है। If the height of the room is 4 metre, अगर रूम का हाइट 4 मीटर है, then let us write by calculating the area of the floor of the room. तो रूम का जो फ्लोर है यानी जो नीचे फर्श है, नीचे का ज़मीन है, उसका एरिया या क्षेत्रफल हमें पता करना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर जो है ना क्वेश्चन में थोड़ा सा ट्विस्ट कर दिया गया है, घुमा दिया गया है कि उसका जो हाइट दिया हुआ है, यहाँ पे हाइट का कोई काम नहीं है, क्योंकि जो दो दीवार दिया गया है, जैसे रूम में जो दो दीवार, एक दीवार ऐसे, एक दीवार इस तरह से है, तो एक का लंबाई अगर दिया हुआ है आठ बारह मीटर, एक दीवार का लंबाई बारह मीटर और एक दीवार का लंबाई आठ मीटर है इस तरह से, तो फिर उन दोनों को इंटू करने से वही जो है नीचे जो फ्लोर है, फर्श है, उसका लंबाई और चौड़ाई हो जाएगा बारह और आठ। तो इन दोनों को इंटू कर देने से ही जो है रूम का फ्लोर या फर्श का एरिया या क्षेत्रफल पता हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे हाइट का कोई काम नहीं होगा। तो देखिए नक्शा कुछ इस तरह से हो जाएगा, ठीक है ना। जैसे ये एक दीवार है, इसका लंबाई दिया हुआ बारह मीटर और ये एक दीवार इसके साथ ये एडजेसेंट लगा हुआ है, संलग्न है, ये आठ मीटर है, दोनों एक दूसरे के साथ मिला हुआ है दीवार, इसका लंबाई आठ मीटर, इसका लंबाई बारह मीटर, और ये ज़मीन होगा तब, और हाइट दिया हुआ है इसके साथ साथ, तो हाइट का यहाँ पे कोई काम ही नहीं है। ये जो लंबाई होगा, इस दीवार का जो लंबाई होगा वो हो जाएगा फ्लोर यानी फर्श का लंबाई हो जाएगा, ठीक है।
और इस दीवार का जो लंबाई है आठ मीटर, वो इस फ्लोर यानी फर्श का चौड़ाई हो जाएगा। ठीक है, इसलिए हम क्या लिखेंगे, यहाँ पे लिखा हुआ length of two adjacent wall जो दिया हुआ था क्वेश्चन में, दो एडजेसेंट वाल का लंबाई बारह मीटर और आठ मीटर है। तो फ्लोर यानी फर्श का लंबाई कितना हो जाएगा, इसलिए लेंथ ऑफ द फ्लोर, फर्श या ज़मीन का लंबाई हो जाएगा बारह metre and breadth, breadth of the floor ये कितना हो जाएगा, आठ मीटर हो जाएगा। ठीक है, इसलिए नीचे फ्लोर का एरिया कितना होगा, इसलिए एरिया ऑफ द फ्लोर, जो फ्लोर ये देखने में कैसा है, आयताकार है, है ना, रेक्टेंगुलर है, तो इसका एरिया कितना होता है, लंबाई इंटू चौड़ाई, तो लंबाई बारह इंटू चौड़ाई आठ, तो बारह अट्ठे छियानवे स्क्वायर मीटर है तो मीटर में होगा, वर्ग मीटर, इतना स्क्वायर मीटर ये फर्श का या फ्लोर का एरिया क्षेत्रफल होगा। ओके, यही हमारा आंसर होगा। तो स्टूडेंट्स यहाँ तक जो है हमारा चैप्टर फोर का शॉर्ट क्वेश्चन जो दो नंबर का ये कंप्लीट हो गया। इसके अलावा मैं आपको ये कहूँगा कि आप सिर्फ जो एक्सरसाइज का यहाँ पे जो क्वेश्चन है सिर्फ इस पे डिपेंड ना करें, बल्कि माध्यमिक में जो होता है सिर्फ एक्सरसाइज का क्वेश्चन ही नहीं आता, बल्कि जो एप्लीकेशन होता है वहाँ से भी क्वेश्चन आता है। तो मैं आपको कहूँगा कि आप एप्लीकेशन को भी प्रैक्टिस कीजिएगा, ठीक है ना। और ख़ासकर उन एप्लीकेशन को प्रैक्टिस करना है जो बना हुआ नहीं होता। जैसे यहाँ पे देखिए एप्लीकेशन एटीन, यहाँ पे लिख दिया let me do it myself, खुद से करो, ये बना हुआ नहीं है तो इसको आप प्रैक्टिस अपने से करना है। ये बना हुआ है इसको कीजिएगा, ठीक है। जो जो खाली जगह होता है इसको अपने से फिल करना है, भरना है, क्योंकि एग्ज़ाम में माध्यमिक में हो या हाई मदरसा एग्ज़ाम में आमतौर पे इसमें से भी आ जाता है। तो फिर एक्सरसाइज प्रैक्टिस करके जाइएगा और इसमें से एग्ज़ाम में क्वेश्चन आ गया तो फिर आपके लिए प्रॉब्लम हो जाएगा, इसलिए इनको भी प्रैक्टिस करना है। ओके, एप्लीकेशन उन्नीस, अठारह, सत्रह, सोलह इस तरह से, पंद्रह है और चौदह है, उससे बहुत, उससे पहले वाला नहीं करना, वो सब छोटा है, शॉर्ट क्वेश्चन है। लेकिन जो थोड़ा बड़ा होता है जैसे पंद्रह, एक, पंद्रह नंबर के बाद से ही आप प्रैक्टिस कीजिएगा। ओके, तो नेक्स्ट वीडियो में मैं एक्सरसाइज चैप्टर फाइव या सिक्स स्टार्ट करूँगा। ओके, चैप्टर फाइव है रेशियो एंड प्रोपोर्शन, अनुपात और समानुपात। ओके।